नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, बिहार में एक बार फिर से kk Pathak वर्सेस राजभवन हो गया है। आपको बता दें कि kk Pathak ने 9 तारीख को कुलपतियों की दूसरी बड़ी बैठक बुला ली है, लेकिन जैसे ही kk Pathak ने ये बैठक बुलाई वैसे ही राजभवन भी एक्टिव हो गया है। और बड़ी खबर ये है कि राज्यपाल ने इसको लेकर बड़ा पत्र जारी कर दिया है, यानी कि बिहार में एक बार फिर से kk Pathak वर्सेस राजभवन हो गया है। मामला क्या है, आज हम इसी पर तफसील से बातचीत करेंगे। तो आज इस मुद्दे पर हमसे बातचीत करने के लिए सीनियर जर्नलिस्ट रवि उपाध्याय जी हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
आपका भी शुक्रिया।
जी रवि जी, जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा कि एक बार फिर से बिहार में kk Pathak वर्सेस राजभवन हो गया है, राजभवन एक्टिव हो गया है और बाज़ाब्ता एक पत्र भी जारी हो गया है। मामला क्या है और पत्र में क्या कुछ है रवि जी?
देखिए, ये समरीन कोई पहला मामला नहीं है जो राजभवन और शिक्षा विभाग के बीच में आमने सामने की जो टकराहट की स्थिति बनी हुई है।
हम्म। आमने सामने है। जी।
इससे पहले 28 फरवरी को भी हुआ था, यही चीज हुआ था।
हम्म।
सारे कुलपतियों को शिक्षा विभाग ने बुलाया था, सारे प्रतिकुलपतियों माने प्रो वीसी को बुलाया था, इसी तरह से एग्जामिनेशन कंट्रोलर को बुलाया था, पर तो रजिस्ट्रार्स को बुलाया था, जो कुल सचिव होते हैं उनको बुलाया था।
हम्म। जी जी। हम्म। जी जी।
तो ऐसे परिस्थिति में स्पष्ट रूप से कहा गया था कि जो लोग जाएंगे, राजभवन की ओर से डायरेक्शन था कि जो लोग जाएंगे उन पर कार्रवाई होगी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो वह कार्रवाई की गाज। और देखिए, सबसे बड़ी बात समरीन समझने का है यह सब्जेक्ट कि हायर एजुकेशन का या यूनिवर्सिटीज का कौन कस्टोडियन होता है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
एकदम सिंपल थ्योरी है कि वह चांसलर होता है। चांसलर कौन है?
हम्म हम्म हम्म।
गवर्नर होगा, राज्यपाल होगा।
गवर्नर होते हैं, राज्यपाल, राज्यपाल जी।
तो ऐसी परिस्थिति में आप जो है सो डिक्टेट नहीं कर सकते उसको।
हम्म।
आप जो भी करेंगे with the consent of chancellor office.
Hmm.
Chancellor office माने कि गवर्नर राज्यपाल के ऑफिस से यह होगा एकदम।
बिल्कुल जी।
तो
मतलब कि राज्यपाल की अनुमति से ही आप आगे कुछ भी कर सकते हैं।
देखिए, वो सारा कुछ वो उसके लिए सब सिस्टम बना हुआ है, सारा कुछ राजभवन में बना हुआ है कि कौन हायर एजुकेशन कौन देखता है, कैसे देखता है, सब कुछ है, पूरा सेक्रेटेरिएट उसका काम करता है।
जी। हम्म। जी।
तो ऐसी परिस्थिति में कहीं ना कहीं अगर यदि इस तरह से अगर शिक्षा विभाग की ओर से आदेश निकलता है तो यह कहीं राजभवन की या कुलाधिपति की, राज्यपाल की कहीं ना कहीं अनदेखी है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो यह यह आमने सामने की लड़ाई एकदम डायरेक्ट फाइट है ये।
जी। बिल्कुल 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 जी।
और उस परिस्थिति में देखिए 28 फरवरी का जब हम जिक्र कर रहे हैं तो उस समय जो लोग नहीं गए थे राजभवन के कुलाधिपति के आदेश पर, जो भी Vice chancellor, pro VC, registrar, examination controller, तो उन लोगों पर गाज भी गिरी थी।
हम्म हम्म। हम्म। जी। हम्म exam controller जी।
उन लोगों का पैसा बैंक अकाउंट फ्रीज कर लिया था, सब कुछ सीज कर लिया था।
जी। बैंक अकाउंट फ्रीज हो गया था।
उसके बाद से कितना तुक्कम फजीहत हुआ।
हम्म हम्म। और पूछा गया था ना उनसे, बाजाबता लेटर जारी हुआ था शिक्षा विभाग के द्वारा और पूछा गया था कि आप बताइए ना कि आप पर हम एफआईआर क्यों नहीं करें, मतलब कड़े अल्फाज का इस्तेमाल।
नहीं नहीं, अब बताइए कि अब मैंने शिक्षा विभाग पूछे कि क्यों नहीं एफआईआर करें, तो जब इस तरह से मैंने कार्रवाई की बात होगी तो यह तो असहज की स्थिति होगी और वह कुलपति, pro VC, registrar, examination controller क्या करेंगे?
जी। एफआईआर करें जी। हम्म। हम्म।
उनके पास में तो यह है कि अब कंफ्यूजन है कि वह राजभवन की बात माने या विभाग की बात है।
कंफ्यूजन जी। शिक्षा विभाग की बात माने जी।
तो लेकिन जब कस्टोडियन जब राजभवन है, राज्यपाल है, तो वो उनकी बात मानते हुए नजर आए और नहीं गए।
हम्म।
तो उसके बाद देखिए कितना तुकम फजीयत हुआ, उन लोगों का अकाउंट फ्रीज किया गया, सब कुछ किया गया, फिर उसमें सीएस को लिखा गया, सीएस के स्तर से कार्रवाई चीफ सेक्रेटरी के स्तर से हुई, तब जाकर के कुछ न कुछ नतीजा निकल के आया।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। तब वो रोक हटी थी, जो वो रोक लगाई गई थी, बिल्कुल जी।
और इतना ही तब वो रोक हट, बिल्कुल बिल्कुल। अब देखिए फिर 9 मार्च को
बैठक बुला लिए, दूसरी बैठक बुला लिए।
दो अब 9 मार्च को बैठक बुला ली गई है।
जी।
अब उसमें जो है सो नया आदेश दे दिया गया है कि सारे वीसी, प्रो वीसी और वाइस चांसलर सबको आना है।
जी जी। जी, सबको आना है, हाँ।
तो ऐसी परिस्थिति में फिर वही जो है सो 28 फरवरी वाली स्थिति अब दिखाई पड़ रही है।
मतलब फिर से एक बार ठन गई है, आमने सामने हो गए हैं।
वही हम करें, ये दूसरी दफा आप देखिए कि माने फिर वही स्थिति बनती जा रही है 9 मार्च को।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो फिर ऐसी परिस्थिति में अब क्या होगा?
अब क्या होगा? लेकिन हमने ये भी बताया अपने दर्शकों को कि अभी-अभी राज्यपाल के द्वारा भी बड़ा पत्र जारी हुआ है। रवि जी, क्या कुछ लिखा गया है उस पत्र में?
देखिए, निश्चित रूप से उसके बाद जो पूर्व की स्थिति को अवगत माने ये देखते हुए राजभवन की ओर से वह लिखा गया है कि आप लोग कोई भी VC, pro VC, registrar, examination controller headquarter नहीं छोड़ेंगे विदाउट परमिशन।
हम्म। जी। क्या बात है, मतलब कि मुख्यालय नहीं छोड़ना है बिना अनुमति के।
और मुख्यालय नहीं, बिना अनुमति के, बगैर अनुमति के चांसलर के ऑफिस के आपको हेडक्वार्टर नहीं छोड़ना है, नंबर एक।
हम्म। जी।
और नंबर दो, वह भी आवेदन जो है सो लिखित होना चाहिए।
अच्छा जी, मतलब ये बड़ी बात है, ये बड़ी बात है जी।
जी, बड़ी बात है, बड़ी बात है। तो यह इतनी, अब इतनी हिदायत के बाद के बाद भी अगर यदि कुछ अगर जाते हैं वाइस चांसलर ये, तो निश्चित रूप से चांसलर कार्यालय से गाज गिरेगी उन पर,
हम्म। हम्म। मतलब कि राजभवन के द्वारा, और अगर नहीं भी गए तो शिक्षा विभाग के द्वारा।
राजभवन के। हाँ, तो शिक्षा विभाग के द्वारा तो, लेकिन यह बात तो इसमें सब कुछ एकदम क्लियर कट है कि किसको पावर है।
जी। हम्म।
यह यह पहली बार इस तरह की स्थिति बिहार में देखने को मिल रही है कि एससीएस के के पाठक के निर्देश और आदेश पर इस तरह से कार्रवाई हो रही है, और जबकि एक बार फजीहत ऑलरेडी 28 फरवरी वाले में मामले में हो चुकी है, फिर अगेन उसी तरह के का रिपीटेशन 9 मार्च वाली बैठक में करना कहीं ना कहीं यह दिखाई पड़, असहज की स्थिति दिखाई पड़ रही है और, और अनकंट्रोल दिखाई पड़ रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म। हो चुकी है, हो चुकी है। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अनकंट्रोल, असहज वाली स्थिति दिखाई पड़ रही है।
निश्चित, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
रवि जी, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि kk pathak ने ये जो दूसरी बैठक बुला ली है, अगर इसमें कुलपति नहीं जाते हैं, कुल सचिव नहीं जाते हैं, एग्जाम कंट्रोलर नहीं जाते हैं, तो kk pathak इस बार तो और ज्यादा गुस्से में आ जाएंगे, यानी कि और भी ज्यादा खतरनाक एक्शन ले सकते हैं। पिछली बार तो एफआईआर तक हो गई थी, इस बार क्या कुछ होगा?
नहीं नहीं, वही हम करें, पिछली बार एफआईआर हो गई तो अब उससे उससे बड़ी बात अब क्या हो सकती है जिसमें कि आपके मुख्य सचिव चीफ चीफ सेक्रेटरी को इसमें इंटरवेन करना पड़ा।
जी। हम्म। हम्म।
तो यह अपने आप में असहज की स्थिति है। अब किस पर हो रहा है हो रहा है एफआईआर?
हम्म।
वह कुल भी से वाइस चांसलर पर, प्रो वाइस चांसलर पर, रजिस्ट्रार पर, एग्जामिनेशन कंट्रोलर पर, और वह भी जो है सो कुलाधिपति के आदेश पर वो नहीं गए तब जाकर के इस तरह से।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
तो यह तो असहज की स्थिति बनी हुई है।
हम्म।
और कहीं ना कहीं देखिए ये सब ठीक बात नहीं है। इस तरह से होगा तो फिर पठन पाठन जो पढ़ने पढ़ाने का कार्य होगा वह बाधित होगा और इसमें बिहार के लड़कों का ही मने नुकसान है।
हम्म। जी। हम्म। नुकसान है, नुकसान है। अच्छा, हमें ये भी देखना होगा रवि जी, इस पर भी हमें चर्चा करनी ही पड़ेगी कि BPSC TRE 3.0 अब उसको उसकी शुरुआत होने वाली है, लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर आई वो खबर ये थी कि 16 तारीख वाली परीक्षा स्थगित कर दी गई है।
बिल्कुल बिल्कुल।
कारण क्या है किसी को मालूम नहीं है, लेकिन परीक्षा स्थगित कर दी गई है। मतलब क्या इसको हम क्या ऐसे समझें कि kk pathak इधर जा क्या रहे और इस तरह की स्थिति अब दिखाई दे रही है बिहार में?
देखिए
मतलब कि kk pathak के नहीं होने का, जाने का साइड इफेक्ट अब बाजाबता दिख रहा है।
देखिए kk pathak के होने का यह इफेक्ट आपको दिखाई पड़ रहा है 28 और 9 मार्च, 28 फरवरी और 9 मार्च का, और उनके जाने का जो अभी वो जो है सो कैंसिल और ये दिखाई पड़ा।
जी। हम्म, बिल्कुल। हम्म। BPSC TRE 3.0 दिखाई दे रहा है। हम्म।
तो यह सब झोल झाल है यहाँ पर।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं लचर व्यवस्था का शिकार है शिक्षा विभाग और तमाम यह सिस्टम।
हम्म।
इस बात से हम नहीं कह, हम, हम जो जितनी समझ हम रखते हैं समरीन, वही हमको दिखाई पड़ रहा है कि कहीं ना कहीं यह लचर व्यवस्था जो है शिक्षा विभाग में वह दिखाई पड़ रहा है।
जी, जी। हम्म।
इससे एटलीस्ट कम से कम इसको दूर करने की आवश्यकता है, तभी यहाँ के छात्रों का भविष्य उज्जवल होगा और जो एम्प्लॉयमेंट की बात हो रही है, रोजगार की बात हो रही है, वह जो है सो आपको होता हुआ दिखाई पड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी, हम्म, हम्म। मतलब आप कह रहे हैं कि लचर व्यवस्था व्यवस्था दिखाई दे रही है और पूरी तरह से लचर व्यवस्था दिखाई दे रही है। लेकिन रवि जी, हमें ये भी देखना होगा कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि kk pathak इधर केंद्र प्रतिनियुक्ति पर चले जाते हैं और इधर जो टीचरों की बहाली हो रही है वो पूरा मामला कहीं ठंडे बस्ते में तो नहीं चला जाएगा, कहीं उस पर विराम तो नहीं लग जाएगा?
नहीं देखिए, ठंडे बस्ते में नहीं जाए, नहीं देखिए, विराम नहीं लगने की बात है, क्योंकि जो एनडीए की सरकार है उसमें शिक्षा मंत्री विजय चौधरी स्वयं इसके लिए अलर्ट हैं और वह सब कुछ दिया हुआ है बीपीएससी को करने के लिए कि सब वैकेंसी है, ये ये बिल्कुल नहीं, स्थगित
हम्म। हम्म। जी। क्योंकि अब उसकी शुरुआत दिखाई दे रही है, स्थगित हो गई है परीक्षा 16 तारीख वाली, क्यों स्थगित हुई कारण का पता नहीं।
नहीं, कारण नहीं पता चला है, कुछ ना कुछ टेक्निकल कारण, कोई रीजन होगा, वो इसके लिए वो किया गया है।
जी। हम्म।
लेकिन यह सब चीज नहीं होना चाहिए। जब एक बार पब्लिक पब्लिक डोमेन में आ गया कोई चीज तो वह नहीं स्थगित होनी चाहिए।
हम्म।
यह कहीं ना कहीं यह व्यवस्था में त्रुटि है, दोष है, कहीं ना कहीं कुछ है इसमें, तभी जाकर के ये इतनी बड़ी बात दिखाई पड़ रही है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
अदरवाइज इस तरह से नहीं होता।
क्योंकि हमने देखा है ना, हमने BPSC TRE 1.0 भी देखा है, हमने BPSC TRE 2.0 भी देखा है, कहीं पर ऐसा नहीं हुआ है, तो फिर अभी क्यों?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये ये यही समझ में नहीं आ रहा है किसी को, और अभी तक क्लियरिटी भी नहीं आई है कि क्या माने किस लिए ये कैंसिल किया गया है, क्या कारण है रद्द होने का।
जी। हम्म हम्म
तो यह कहीं ना कहीं विभाग को बताना चाहिए या जो एग्जाम, जो उसका एग्जाम कंडक्ट करते हैं उनकी ओर से भी कुछ क्लियरिटी आना चाहिए, सो that कि जितने जो जो कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है या जो जो अपियरिंग स्टूडेंट हैं या जो जो अपियर होने वाले हैं उनके बीच में क्लियरिटी आ जाए कि फलने तारीख को इस तिथि को फिर अगली तिथि पड़ी है, सो आगे की वो तैयारी कर सकें।
हम्म हम्म जो कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। हम्म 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 आगे की तैयारी कर सकें। लेकिन इसी बीच एक और लचर तस्वीर नजर आई है और वो तस्वीर ये है कि कई जगहों से फर्जी शिक्षक पकड़ाए हैं। मामला क्या है रवि जी, कहां-कहां से एक सर्टिफिकेट पर, पर कई सारे जो शिक्षक हैं वो बहाल हैं एक सर्टिफिकेट पर?
देखिए ठीक है, अभी जो चल रही है वो जांच हो रही है, उसमें चल रहा है, पता चल रहा है कि 25 जिलों में, 25 जिले, अब आप 25 जिलों में फर्जी शिक्षक पकड़ाए हैं।
जी। हम्म हम्म जी,
अब वह जो है
25 जिलों में फर्जी शिक्षक पकड़ाए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल 25 जिलों में फर्जी शिक्षक पकड़ाए हैं और उसमें पटना, गया समेत 25 जिलों में वह काम कर रहे हैं, वह रोजगार में है, वह नियोजित शिक्षक हैं।
जी। हम्म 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 हम्म
तो ऐसे में यह एक बड़ा झोलझाल है। और देखिए फर्जी क्या पकड़ा है, एक सर्टिफिकेट है, एक ही सर्टिफिकेट है।
हम्म एक ही सर्टिफिकेट है, एक ही कोई जेन्युइन है।
हाँ, ये सबसे इंटरेस्टिंग, एक ही कोई जेन्युइन है, इसमें जितने पकड़ाए हैं उसमें एक ही जेन्युइन है और उस पर जो है सो इन 25 जिलों में लोग कार्यरत हैं।
जी। हाँ, एक सर्टिफिकेट पर आप जरा सोचिए कि एक सर्टिफिकेट पर 25 जिलों में लोग काम कर रहे हैं, जिसमें से जेन्युइन सिर्फ एक ही होगा रवि जी, मतलब कि बड़ा झोल।
कोई निश्चित रूप से एक ही आदमी उसमें कहा सही है, बाकी सारे गड़बड़ झाला है।
जी, गड़बड़ झाला है। जी।
तो यह सब इतना बड़ा जो रैकेट है। और देखिए एक बात तो हाईकोर्ट का संभवतः ऑब्जर्वेशन भी था कि जो पचहत्तर हजार शिक्षकों का जो है सो इस तरह से पचहत्तर हजार स्पेसिफिक है उसमें कि पचहत्तर हजार जो नियोजित शिक्षक है उसमें सब जो है सो इस तरह से हैं, झोल झाल है
हम्म जी। हम्म बिल्कुल बिल्कुल जी, बिल्कुल एक फीडबैक देना था जी।
बी। तो यह कहीं ना कहीं यह दिखाई पड़ रहा है और जो जांच हो रही है इसमें पता भी चल रहा है।
तो हम्म
अब देखिए नवादा जिले में ही, अब चलिए नवादा जिले के हम लोग बात करें, नवादा जिले में 86 नियोजित शिक्षक जो है सो पकड़े गए हैं इस ये, ये, ये फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर।
हम्म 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 फर्जी सर्टिफिकेट के आधार पर 85 शिक्षक पकड़ाए हैं, 86 शिक्षक पकड़ाए हैं जी, नवादा में खुद अकेले।
हाँ हाँ 86 86 नवादा जिले में पकड़े गए हैं खुद, हाँ अकेले। तब सोचिए एक सर्टिफिकेट पर 86 लोग काम कर रहे हैं वहां।
जी।
तो यह इस तरह से अब माने 25 जिले हैं, 25 जिलों में फर्जी,
जी जी, तो कितने और, कितने और पर गाज गिर सकती है?
निश्चित रूप से अब तो कह रहे हैं कि माने पचहत्तर हजार की बात आ रही है, एक सर्टिफिकेट पर कई नियुक्तियां हुई है।
जी। हम्म
तो यह सब कहीं ना कहीं झोल झाल है।
बिल्कुल। हम्म
और यह अब पटना हाईकोर्ट का ऑब्जर्वेशन भी आपको हम बता दिए कि किस तरह से क्या है, क्या उन लोगों का कहा हुआ है, कितने नियोजित शिक्षक हैं, पचहत्तर हजार शिक्षक ऐसे हैं जिनका फोल्डर भी विभाग में नहीं है,
हम्म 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 बिल्कुल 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 हाँ। हम्म फोल्डर तक नहीं है विभाग में जी।
फोल्डर तक विभाग में नहीं है। तो यह सब क्या झोल झाल है?
अच्छा, और इसको ऐसे भी हमें देखना होगा रवि जी कि इधर kk pathak दिल्ली जा रहे हैं और उससे पहले ये तमाम झोल झाल उजागर हो रहा है।
तो और नहीं, यह नहीं नहीं, सबसे इंटरेस्टिंग समरीन यह है कि यह जो फोल्डर जो नहीं है वह उसके लिए वह हाईकोर्ट में सरकार की ओर से हलफनामा दिया गया है।
चल क्या रहा है बिहार में? हाँ। हम्म। अच्छा, हलफनामा तक दे दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद फोल बिल्कुल उसके बावजूद फोल्डर मिसिंग है।
बिल्कुल बिल्कुल हलफनामा दिया है, उसके मुताबिक है यह। बिल्कुल वही हम कह रहे हैं कि वह जो है सो ये इस तरह से हो रहा है, तो यह कहीं ना कहीं कुछ दिखाई पड़ रहा है, कुछ गड़बड़ झाला है इसमें, तो यह इसको दूर करने की आवश्यकता है।
हाँ। जी। हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
अदरवाइज जो क्वालिटी एजुकेशन की बात हो रही है वह क्वालिटी एजुकेशन की बात सिर्फ कहने तक हम लोग कह पाएंगे, बच्चों का भविष्य जो है सो क्वालिटी एजुकेशन की बात में करना बेमानी होगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। बेमानी होगी। एक आखिरी सवाल रवि जी, सवाल ये है कि क्या अगर शिक्षा विभाग से kk pathak जा रहे हैं तो क्या इसका इसी तरह का प्रभाव दिखेगा अब हमें?
बिल्कुल।
मतलब कि क्या इसका नुकसान होगा अब शिक्षा विभाग में kk pathak के नहीं रहने से? और नुकसान अभी से दिखना शायद शुरू भी हो गया है।
देखिए, निश्चित रूप से kk pathak जिस कड़क मिजाज के अधिकारी थे वह इसके लिए जाने जाते थे, उनका यूएसपी ही यही था।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
यह अगर एक दो अट्ठाईस और नौ मार्च की बात हम छोड़ दें तो बाकी बात जो है सो उनका तो काम करने की शैली तो देखिए, स्कूल में अटेंडेंस, शिक्षकों की उपस्थिति, तमाम जितने तरह की जो मकड़ जाल था, जो झोल झाल था, वह सब आपको नहीं था, वो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। जी।
लेकिन यह जो तो यह तो kk pathak को भी मालूम था कि स्थानीय निकायों के द्वारा जो बहाल हुए हैं उसमें कुछ झोल झाल है, तो वो उसको क्यों नहीं स्क्रीन किया गया, क्यों नहीं सॉर्ट आउट किया गया, यह भी एक बहुत बड़ा मामला है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। ये भी एक बड़ा सवाल है।
और यह हम नहीं कह रहे हैं, यह हलफनामे के दौरान यह सब बात कही गई है।
जी।
तो यह कैसे ऐसा हो गया नियोजित शिक्षकों के बारे में जो स्थानीय निकायों से बहाल हुए होंगे, वो बात है, स्थानीय निकायों से बहाल हुए के बारे, बारे में यह सब बात हो रही है, तो यह कहीं ना कहीं कुछ झोल झाल है समरीन।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बहाल हुए हैं। जी जी।
इसको बहुत
शिक्षा विभाग में kk pathak के नहीं रहने से कितना नुकसान होगा?
देखिए, निश्चित रूप से नुकसान तो होगा ही।
हम्म।
वो हम जो पहले बोले कि क्वालिटी एजुकेशन की बात हो रही है और टीचर की भी पढ़ने पढ़ाने की जो ललक है वह भी दिखाई पड़ती है, जो बाहर से बहाल हुए शिक्षक आए हैं वह भी अच्छे शिक्षक हैं, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
जो और एक बात तो और है, जो लंबे समय से जो नियोजित शिक्षक पढ़ा रहे हैं उनके उनमें अनुभव की भी कमी नहीं है, इससे भी आप हाँ तजुर्बा अच्छा खासा है, तो ऐसे, ऐसे इस लिहाज से वह भी पढ़ाएंगे तो वह क्वालिटी एजुकेशन ही होगा।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, तजुर्बा अच्छा खासा है। जी। हम्म। बिल्कुल।
अब है कि ईमानदारी से वह काम करें
मतलब कि kk pathak ने जो रूल रेगुलेशन बनाए हैं, जिनको कहा है कि इंप्लीमेंट करना है, अब देखना होगा रवि जी कि वो रूल रेगुलेशन kk pathak के जाने के बाद भी फॉलो होता है या उस पर विराम लग जाता है।
या फिर नहीं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, तो ये पूरी जानकारी, ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह के तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।